Welcome back friends, welcome to Tanishk coaching class. Friends, आज मैं आपके लिए class twelfth space class twelfth accountancy के कुछ वन लाइनर क्वेश्चंस लेकर आया हूं, जो कि आपके objective, fill in the blanks, one word और ट्रू फॉल्स से रिलेटेड होंगे। दोस्तों, आशा करता हूं कि आपके तीस मार्च को होने वाले एग्ज़ाम में इससे क्वेश्चन आ जाएंगे। तो यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है दोस्तों, तो हमारे इस वीडियो को लाइक, शेयर और यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा लें, जिससे हमारे द्वारा बनाए जाने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, बिना देर करते हुए मैं इसकी शुरुआत करता हूं। Class twelfth accountancy one line. तो दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, receipt and payment account is always so so प्राप्ति भुगतान खाता हमेशा दिखाता है डेबिट बैलेंस अर्थात नामशेष। Income and expenditure account shows always, आय व्यय खाता हमेशा दिखाता है बोथ सरप्लस एंड रिसीट, अधिक और घाटा। Question number third, subscription received in advance during accounting year is, accounting year में प्राप्त चंदे की राशि है अ लायबिलिटी, दायित्व। नेक्स्ट है, not for profit organisation prepared receipt and payment account और इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। गैर व्यापारिक संस्थाएं तैयार करती हैं। तो दोस्तों, गैर व्यापारिक संस्थाओं द्वारा प्राप्ति भुगतान खाता या इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट दोनों ही तैयार किए जाते हैं। अब ये डिपेंड करता है कि ऑप्शन में कौन सा है। Question number fifth, income and expenditure account records transaction of, आय व्यय खाते में लेखा किया जाता है। आय व्यय खाता, income and expenditure account records transaction of, किस चीज़ का रिकॉर्ड ये रखता है? रेवेन्यू नेचर ओनली, सिर्फ आय से संबंधित। Question number six, the closing balance of receipt and payment account represents, Closing balance of receipt and payment account represents. प्राप्ति भुगतान खाते के अंतिम शेष दर्शाया जाता है क्लोजिंग कैश के नाम से या फिर बैंक बैलेंस नाम से। Receipt and payment account make is a summary of dash transaction. तो दोस्तों प्राप्ति भुगतान खाता क्या समरी बताता है कि इसकी कैश ट्रांजैक्शन, सिर्फ इसमें नगद या रोकड़ संबंधी ट्रांजैक्शन की समरी होता है। Question number eight, the aim of not for profit organisation is providing. गैर व्यापारिक संस्थाओं का मुख्य उद्देश्य होता है या मुख्य लक्ष्य होता है सोशल सर्विस, समाज सेवा। Entrance fees is shown as payment. Entrance fees प्रवेश शुल्क को दिखाया जाता है एज अ पेमेंट, एक भुगतान की भांति। फॉल्स, तो आंसर होगा फॉल्स। नेक्स्ट है question number ten, only capital items are shown is your receipt and payment account. False. Question number eleven, special funds transferred are capital nature. Special fund transaction, जो खास फंड ट्रांजैक्शन कैपिटल पूंजीगत स्वभाव के होते हैं, तो सच सत्य आ जाएगा, true. Income and expenditure account is personal account. Income and expenditure account यानी कि आय व्यय खाता एक व्यक्तिगत खाता है, फॉल्स होगा दोस्तों। तो व्यक्तिगत खाता नहीं, ये एक नॉमिनल अकाउंट होगा, नाम मात्र का खाता। The major source of not for profit organisations is, तो not for मुख्य सोर्स गैर व्यापारिक संस्थाओं का मुख्य साधन होता है, तो इसके मुख्य साधन में आ जाएगा सब्सक्रिप्शन। दूसरा है the main purpose of not for profit organisation is, गैर व्यापारिक संस्थाओं का मुख्य उद्देश्य होता है Answer is service motive, सेवा भाव। Next question is by which account help the income and expenditure account is prepared? कौन से खाते की सहायता से आय व्यय खाता तैयार किया जाता है? तो answer is receipt and payment account. In the absence of partnership deed, in the absence of partnership agreement, interest is given on loan by the partners. तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा सिक्स परसेंट पर एनम, अर्थात साझेदारी समझौते के अभाव में पार्टनर्स के लोन पर ब्याज दिया जाता है छः परसेंट वार्षिक। For the distribution of profit among the partners prepared. Answer N S साझेदारों में लाभ का विभाजन किया जाता है। Profit and loss appropriation account, साझेदारों में लाभ हानि का विभाजन करने के लिए बनाया जाता है लाभ हानि विभाजन खाता, लाभ हानि नियोजन खाता। The relationship of partners with the firm is, साझेदारों का पार्टनर से संबंध होता है। Answer is as owner and agent, स्वामी और प्रतिनिधि का, स्वामी और सेवक का। Next question, in the absence of partnership deed the profit and loss are shared. साझेदारी समझौते के अभाव में लाभ हानि का विभाजन किया जाता है। इक्वली समान, बराबर। इंडियन पार्टनरशिप एक्ट डैश तो nineteen thirty two is applicable. भारतीय साझेदारी अधिनियम उन्नीस सौ बत्तीस लागू होता है। The registration of partnership firm is, साझेदारी फर्म का पंजीयन ऑप्शनल है, और कैसा है? ऑप्शनल है, ऐच्छिक होगा। The partnership originated with साझेदारी होती है समझौते से, साझेदारी होगी समझौते से, अर्थात कॉन्टैक्ट्स, कॉन्टैक्ट। नेक्स्ट है in partnership the liabilities of partner is, साझेदारी में साझेदार का दायित्व होता है अनलिमिटेड, अर्थात सीमित, असीमित। पार्टनरशिप में साझेदार का दायित्व होता है अनलिमिटेड मीन्स असीमित। नेक्स्ट है registration of partnership is not compulsory. साझेदारी में साझेदारी का पंजीयन आवश्यक नहीं है। ट्रू, सच है दोस्तों ये। नेक्स्ट आपको दिया question, partners current account are prepared in case of fix capital. उन्हें चालू खाता बनाया जाता है स्थायी पूंजी खाते की दशा में। Partners partnership agreement is always in writing. साझेदारी समझौता हमेशा लिखित होता है, तो आंसर होगा फॉल्स, क्योंकि ये दोनों ही हो सकता है, रिटर्न भी हो सकता है, ओरल भी, लिखित और मौखिक दोनों हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the valuation of goodwill is necessary at the time of change in profiting sharing. यहाँ पर आंसर होगा the valuation of goodwill is necessary at the time of, यानी change in profit sharing ratio, यानी लाभ हानि अनुपात में परिवर्तन के समय ख्याति का मूल्यांकन आवश्यक होता है। नेक्स्ट है question number twenty eight. Twenty eight में आपको दिया है goodwill is an intangible assets, ख्याति एक अदृश्य संपत्ति है, तो आंसर होगा ट्रू, यानी सत्य। ख्याति एक अदृश्य संपत्ति है, सत्य। What is normal profit, सामान्य लाभ क्या है? तो answer is which is earned through capital employed, which is earned through capital employed, तो अधिकृत पूंजी के द्वारा कमाया गया लाभ सामान्य लाभ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the result of change in profiting sharing ratio, लाभ हानि अनुपात में परिवर्तन पर क्या होता है? रिकंस्टिट्यूशन, यानी कि पुनर्गठन।
Question number thirty one, when new partners brings the amount of premium और गुडविल इन कैश। जब नया साझेदार ख्याति की राशि नकद में लाता है, it is credited to, तो ये जमा की जाती है। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों ख्याति खाते में, ये जमा की जाती है ख्याति खाते में। Question number thirty two, loss on revaluation account is return in, पुनर्मूल्यांकन पर हानि को लिखा जाता है credit side of capital account. यहाँ पर दोस्तों बुक के अकॉर्डिंग ये credit side of capital account है, बट मेरे अकॉर्डिंग ये हानि को debit side of capital account होना चाहिए। Revaluation account is prepared on, पुनर्मूल्यांकन खाता तैयार किया जाता है। आंसर होगा admission of a new partners. यहाँ पर कब तैयार किया जाता है ये पुनर्मूल्यांकन खाता तैयार किया जाता है? तो पुनर्मूल्यांकन खाता तैयार किया जाता है, इसमें आंसर होगा एडमिशन ऑफ न्यू पार्टनर्स, नए साझेदार के प्रवेश पर। In which ratio in which ratio the profit on revaluation is distributed, पुनर्मूल्यांकन पर लाभ का बंटवारा किया जाता है ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशो, पुराने लाभ हानि अनुपात में, पुराने अनुपात में। Next question number thirty five, ये Fill in the blanks इसके बन सकते हैं या ट्रू फॉल्स में भी कैसा भी आ सकता है। अब आपको दोस्तों इस फॉर्मूले को याद रखना है। Gaining ratio is equal to partners new ratio minus old ratio. Gaining ratio का फॉर्मूला लाभ लाभ प्राप्ति अनुपात का फॉर्मूला होगा साझेदारों का नया अनुपात माइनस पुराना अनुपात। और त्याग अनुपात का फॉर्मूला होगा sacrificing ratio partners old ratio minus new ratio. Question number thirteen है, revaluation account is dash account, यानी पुनर्मूल्यांकन खाता एक नाम मात्र का खाता है।
Question number thirty eight, gaining ratio is equal to new ratio minus old ratio. ये आपको Fiill in the blanks में इस तरीके से भी दिया जा सकता है कि gaining ratio is equal to new ratio, आगे डैश दिया तो आपको लिखना है पुराना अनुपात। Decrease in liabilities is profit of the firm, संपत्ति के दायित्वों में कमी फर्म का लाभ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है incoming of partners in the firm, साझेदारी में फर्म का आना कहलाता है न्यू एडमिशन, क्या होगा नया प्रवेश। नेक्स्ट है after admission of partner profit sharing ratio is called, साझेदार के प्रवेश के बाद लाभ हानि अनुपात कहलाता है न्यू रेशो अर्थात नया अनुपात। Why a sacrificing ratio calculated, त्याग अनुपात की गणना क्यों की जाती है? तो आंसर हो जाएगा दोस्तों for distribution of premium of goodwill, यानी ख्याति के विभाजन के लिए। According to premium of goodwill, sorry accounting standard ten is related to, accounting standard ten, लेखा प्रमाप दस का संबंध होता है ख्याति से अर्थात goodwill. Next, when old ratio is deducted from new ratio is called, जब पुराने अनुपात को old ratio deducted from new ratio, पुराने अनुपात को नए अनुपात में से घटाया जाता है तो इसे कहा जाएगा लाभ प्राप्ति अनुपात। A B and C are partners sharing profit and loss in the ratio of two is to three is to four. A retired and B and C agree to share profit and loss in the ratio of. ऐसे में दोस्तों जब आपको ओल्ड रेशो दिया है two is to three is to four और रिटायर्ड ए यदि रिटायर हो जाता है तो आपको आगे जो ए का रेशो है उसको छोड़ दिया जाएगा, तो जो बचा हुआ रेशो होगा वो आपका आंसर होगा, तो आपका आंसर बनेगा three is to four. Question number forty six है, if goodwill account is raised on retirement of partners it will be debited to remaining partners capital account in, तो आंसर होगा गेनिंग अर्थात लाभ प्राप्ति अनुपात।
लाभ प्राप्ति, यहाँ पे गेनिंग रेशो यानी लाभ प्राप्ति अनुपात और डेबिट साइड यहाँ आ जाएगा, डेबिट साइड में नाम पक्ष। At the time of retirement loss on revaluation is, यानी साझेदार रिटायरमेंट के समय लॉस ऑन रिवैल्यूएशन is यानी पुनर्मूल्यांकन पर हानि डेबिट की जाती है। यहाँ आंसर आएगा नामे की जाती है। To all partners capital account, सभी साझेदारों के पूंजी खाते में नामे की जाती है। At the time of retirement loss on revaluation, retirement के समय पुनर्मूल्यांकन पर हानि को लाभ साझेदारों के पूंजी खाते में नाम किया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन होगा, by gaining ratio there is an increase in the ratio. By gaining ratio यानी लाभ प्राप्ति अनुपात से आपके अनुपात में वृद्धि होती है, अनुपात बढ़ता है। Life insurance reserve fund is transfer to, answer partners capital account. यहाँ पर क्या लाइफ इंश्योरेंस जीवन बीमा पॉलिसी को ट्रांसफर किया जाता है साझेदारों के पूंजी खाते में। In whom the amount of payable to deceased partners is paid, मृतक साझेदार in whom the amount payable to deceased partners is paid, इसमें आ जाएगा एक्सिक्यूटर और लीगल रिप्रेजेंटेटिव, उत्तराधिकारी या कानूनी प्रतिनिधि को। Which account is opened when payment is given to a partner's annuity method, जब साझेदार को भुगतान एन्युटी मेथड वार्षिकी पद्धति से दिया जाता है तो कौन सा खाता खोला जाता है? उस खाते का नाम होगा यूनिटी सस्पेंस अकाउंट यानी वार्षिकी उचंत खाता। Question number fifty two, on dissolution of the firm its assets and liabilities are transfer to. Firm के समापन पर फर्म की संपत्ति और दायित्वों को हस्तांतरित किया जाता है रियलाइजेशन अकाउंट में। Next, realisation account is वसूली खाता है, आ जाएगा एक नॉमिनल अकाउंट यानी कि नाम मात्र का खाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है undistributed loss and reserves are transfer to, अवितरित हानि और रिजर्व्स संचयों को हस्तांतरित किया जाता है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। Question number fifty five, the dissolution of firm, partner can transact their own business. Firm के समापन पर सभी साझेदार अपना स्वयं का व्यापार कर सकते हैं। Question number fifty five, there is no difference between the dissolution of firm and dissolution of partnership. Firm के समापन और साझेदारी के समापन में कोई अंतर नहीं है, तो आंसर होगा दोस्तों फॉल्स, क्योंकि there is a difference between dissolution of partnership and dissolution of firm. Firm के समापन और साझेदारी के समापन में अंतर है, तो यहाँ होगा false. On dissolution of firm its assets are transfer to realisation account at their realisable value. Firm के समापन पर संपत्तियों का मूल्य उनके रियलाइजेबल मूल्य पर लिखा जाता है, तो वसूली मूल्य पर लिखा जाता है, तो ये फॉल्स होगा। इसमें भी आंसर आपका आएगा फॉल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका fifty six, is dissolution of firm necessary on the dissolution of partnership. साझेदारी के समापन पर फर्म का समापन होना आवश्यक है, तो not necessary, ये आवश्यक नहीं है। Dissolution of firm due to efflux of time is called, समय की समाप्ति पर dissolution of of the firm due to affliction of time, समय पूरा होने के कारण फर्म का समापन कहलाता है dissolution of contingency. Dissolution of contingency यहाँ पे अनिवार्य एक समापन हो जाता है, डिसोल्यूशन ऑफ कंटिजेंसी। नेक्स्ट है can a partner dissolve without intervention of the court. क्या साझेदार न्यायालय के हस्तक्षेप के बिना फर्म का समापन, partner dissolve without intervention of the court, firm का समापन कोर्ट के हस्तक्षेप के बिना कर सकते हैं? तो आंसर होगा यस it can, हाँ समापन किया जा सकता है। Question number fifty nine, sales proceeds of unrecorded assets is recorded in.
Unrecorded assets, assets जिसका लेखा नहीं हुआ है उसको रिकॉर्ड किया जाता है कौन से खाते में? उसे कहेंगे हम वसूली खाता यानी रियलाइजेशन अकाउंट। एंड लास्ट है the balance of profit and loss account of the firm under dissolution is transfer to, ये ट्रांसफर होगा रियलाइजेशन अकाउंट में। Balance of profit and loss, लाभ हानि का शेष, मतलब फर्म के समापन की स्थिति में साझेदारों के लाभ हानि का शेष ट्रांसफर किया जाता है रियलाइजेशन अकाउंट में। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आया दोस्तों तो हमारे इस वीडियो को लाइक, शेयर और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा लें, जिससे हमारे द्वारा बनाए जाने वाले प्रत्येक वीडियोज का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच सके। तो friends, thanks for watching this video.